देखिए लास्ट वीडियो में हमने मैपिंग पढ़ा, हमने देखा डायनामिक मैपिंग को ऑफ कैसे किया जा सकता है। इस वीडियो में हम mapping API का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो में भी हमने mapping API यूज करी थी टू गेट इंडेक्स की मैप, ठीक है। आपके सामने यहाँ पे चार चीजें लिखी हुई हैं। पहला है get index mapping, mapping API के इस्तेमाल लिखे हुए हैं आपके सामने बेसिकली कि mapping API क्या क्या कर सकती है। इंडेक्स की मैपिंग आप गेट कर सकते हैं, फील्ड की मैपिंग भी गेट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो लास्ट वीडियो में हमने स्टूडेंट्स नाम का एक इंडेक्स क्रिएट किया था, ठीक है। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि mapping API जो है वो क्या क्या कर सकती है। पहली चीज, उस स्टूडेंट्स नामक इंडेक्स की हम मैपिंग गेट कर सकते हैं, कोई नई बात नहीं है। एक और हम काम कर सकते हैं, गेट स्टूडेंट्स मैपिंग फील्ड, और एक पर्टिकुलर फील्ड की मैपिंग भी हम निकाल सकते हैं यूजिंग mapping API, ठीक है। और क्या कर सकते हैं, हमें पता है कि देखिएगा कि स्टूडेंट्स की मैपिंग में क्या-क्या फील्ड हैं, क्या है, एज है और नेम है। तो हम mapping API की हेल्प से एक न्यू फील्ड की मैपिंग ऐड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो पुट स्टूडेंट्स मैपिंग और यहाँ पर बस दे देंगे प्रॉपर्टीज, न्यू प्रॉपर्टीज ना जो आपको ऐड करनी है, ठीक है। यहाँ पर नेम प्रॉपर्टी का मान लेते हैं एड्रेस मेरे को ऐड करना है और उसका टाइप then type मान लेते हैं टेक्स्ट है, चला दिया, एक्नॉलेज ट्रू। अब हम गेट मैपिंग करेंगे अगर, तो देखेगा एड्रेस भी ऐड हो गई है। तो हमने देखा कि हम इंडेक्स के मैपिंग ले सकते हैं mapping API के थ्रू, फील्ड की मैपिंग ले सकते हैं mapping API के थ्रू, ठीक है। अच्छा, अपडेट मैपिंग हमने नहीं देखा है अभी, ठीक है, अभी नहीं देखा है, ठीक है। फिर हमने देखा एक न्यू फील्ड भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बात रही अपडेट मैपिंग की, तो मैं आपको बता दूं आप मैपिंग डायरेक्टली ऐड नहीं कर पाएंगे elasticsearch में। लिखा हुआ है if you want to update the mapping of a field then you have to create a new index and copy all the documents. समझ पा रहे हैं? एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देता हूं, चलिए एक काम करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। स्टूडेंट, ठीक है, डिलीट कर दिया मैंने, सबको उड़ाते हैं और एक स्टूडेंट डालते हैं। स्टूडेंट डाला हमने आईडी वन के साथ, नाम क्या है इसका बंदे का, राम, और आईडी करके एक फील्ड मान लेते हैं, उसमें ABC one alpha numeric ID है, ABC one two three डाल दिया मैंने, ठीक है। न्यू इंडेक्स क्रिएट भी हो गया है क्योंकि हमने डिलीट कर दिया था पुराने वाला, और एक हमने उसमें डॉक्यूमेंट भी डाल दिया। तो अब अगर हम स्टूडेंट्स की मैपिंग देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि क्या है, आईडी टेक्स्ट फील्ड है, ठीक है। चौथा पॉइंट ये था अपडेट मैपिंग। कल आप आए, यहाँ पे हमने मान लीजिए एक करोड़ ऐसे स्टूडेंट्स ऐड कर दिए हैं हमने अपने इंडेक्स में, ठीक है। फिर कल आप आए, आपने बोला मैं चेंज करना चाहता हूं आईडी का डेटा टाइप, ठीक है। आप चाहते हैं इसको अब इंटीजर बनाना, तो क्या कर पाएंगे आप? आंसर है नहीं। कैसे करोगे? इतने सारे डॉक्यूमेंट्स हैं अल्फा न्यूमेरिक आईडी के, उनका क्या होगा भाई? और ये तो इंटीजर है भी नहीं। इसी वजह से elasticsearch जो है वो अलाउ नहीं करता है to Update the mapping of existing fields, ठीक है। न्यू मैपिंग आप ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, डायनेमिकली भी या फिर एक्सप्लिसिटली भी, जो अभी हमने देखा एक्सप्लिसिटली वाला, लेकिन एग्जिस्टिंग फील्ड्स की मैपिंग आप अपडेट नहीं कर सकते हो। रीजन मैंने आपको बताया, ठीक है ना, एक तरीका है देखने का कि इस कारण से हम मैपिंग जो है एग्जिस्टिंग फील्ड्स की अपडेट नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फिर भी चाहते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, जैसे कि हमने स्लाइड्स में देखा, if you want to update the mapping of a field then you have to create a new index. एक नया इंडेक्स करिए क्रिएट, ठीक है, वहां पर आप मैपिंग चेंज कर सकते, ठीक है, और फिर अपना पुराना डेटा अगर ला सकते हैं तो ले आइए, है ना। इस सिनेरियो में तो वो भी नहीं पॉसिबल है क्योंकि हमने आईडी अल्फा न्यूमेरिकल ली है एक करोड़ डॉक्यूमेंट्स की, और अब आप चाहते हैं इंटीजर करना उसको, तो वो तो पॉसिबल है ही नहीं, है ना। लेकिन भावनाओं को समझो, अगर आप कुछ और मैपिंग चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मान लो अब मैं इस नेम टेक्स्ट को सिर्फ कीवर्ड बनाना चाहता हूं, ऐसा कुछ है रिक्वायरमेंट, तो मूव कर पाएंगे आप, ठीक है ना, कॉपी कर पाएंगे पुराने डॉक्यूमेंट्स को नए इंडेक्स में, जिसमें कि अब नाम जो होगा वो कीवर्ड होगा, और वो जो कॉपिंग है वो होता है री इंडेक्स API से, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।